Chapter number eleven Geography water in atmosphere. You have already learned that the air contain water vapour. ये कैसे साबित होएगा? एक बॉटल फ्रिज से बाहर रखो, उसके सरफेस पे थोड़ी देर में पानी आ जाएगा। वो पानी कहाँ से आया? वो पानी एयर से आया, क्योंकि ये मेटल सरफेस बहुत स्ट्रॉन्ग होता है। तो एयर से कैसे आया? एयर में पानी होता है और इसी एयर के पानी को हम ह्यूमिडिटी कहते हैं। कई बार आपने कहते हैं कि आज मौसम बड़ा चिपचिपा है, तो उसका मतलब ये होता है कि वातावरण में बहुत ज़्यादा जलवाष्प होते हैं। अब एक चीज़ समझो, ये टेम्परेचर हाई होगा तो एयर में कैरिंग कैपेसिटी ज़्यादा हो जाएगी, वाटर वेपर ज़्यादा होएंगे। ये चीज़ें आपको समझ होनी चाहिए। टेम्परेचर अगर लो होगा तो कैरिंग कैपेसिटी एयर की बहुत ही कम होगी। इस चीज़ को ध्यान में रखें। कैसे? अगर वातावरण में तापमान बहुत ज़्यादा होगा तो वातावरण में क्या होगा? पानी की मात्रा भी ज़्यादा हो जाएगी, और कम होगा तो पानी की मात्रा टेम्परेचर के साथ घट जाएगी। अब देखते हैं वातावरण में गैसेस होती है। पानी जो है गैसेस में भी मिल जाता है, लिक्विड में मिल जाता है, सॉलिड में मिल जाता है, बर्फ़ भी हो जाता है और एयर में भी होता है, और लिक्विड तो आपको पता ही है। तो हम दो चीज़ों से पानी जो है वो आसमान में पहुंचता है, एटमॉस्फेयर में पहुंचता है। एक है इवेपोरेशन और एक है ट्रांसपीरेशन। ये देखो, सबसे पहले इवेपोरेशन होता है और ट्रांसपीरेशन होता है। इवेपोरेशन होता है बाष्पीकरण और ट्रांसपीरेशन होता है बाष्पोत्सर्जन। पौधे, मिट्टी और धरती से भी कुछ बाष्प बाहर की तरफ निकलते हैं, उसको कहते हैं ट्रांसपीरेशन। इवेपोरेशन तो आपको पता है कि सूरज की किरणें जब एक जैसे ही पानी का सोर्स है, सूरज की किरणें पेनिट्रेट करती हैं अंदर और ये इन मॉलिक्यूल के साथ टकराती हैं और इनमें से एक मॉलिक्यूल ऊपर आता है और ये सरफेस पे आके फूट जाता है और ये हवा में मिक्स हो जाता है, तो ये गैसियस फॉर्म में चला जाता है। आगे देखते हैं इस चैप्टर में एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी की बात की है, ठीक है, और रिलेटिव ह्यूमिडिटी की बात की है। तो एक बार इसको पढ़ के हमें आगे चलना चाहिए। Absolute humidity, it is the weight of the water vapour per unit volume of air and expressed in the term of gram per cubic metre. Absolute humidity की बात करते हैं। ये देखो पर क्यूबिक मीटर बना दिया मैंने, ये चारों तरफ से एक एक मीटर का एक बॉक्स है, इसमें कितना पानी है कितने ग्राम पानी है, इसको कहेंगे एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी। कैसे पानी निकालेंगे? हम इस को इतना कंडेंस कर दें, इतना कंप्रेस कर दें कि यहाँ जितना भी पानी है हवा में इस पर क्यूबिक मीटर में वो लिक्विड फॉर्म में आ जाए। वो लिक्विड फॉर्म में आए, बाहर निकाल लें और उसको माप कर लें, तो जैसे दो के जी आया तो ये दो के जी आ गया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि पर क्यूबिक मीटर में हवा में कितना पानी है, दैट इज़ एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी. अच्छा, ह्यूमिडिटी बढ़ती भी है और घटती भी है। अब कैसे बढ़ती है और कैसे घटती है? जैसे टेम्परेचर अगर ज़्यादा है तो जल बाष्प धारण करने की क्षमता ज़्यादा होगी, टेम्परेचर कम होगा तो जल बाष्प धारण करने की क्षमता हवा में कम होगी। तो अब ये देखते हैं, अब रिलेटिव, रिलेटिव है कि the percentage of moisture present in the atmosphere as compared it full capacity. ये एटमॉस्फेयर है, यहाँ पर पानी है, उदाहरण के लिए दो के जी, दो लीटर पानी है, मान लिया, के जी नहीं लीटर, दो लीटर पानी है, बट इस हवा में दो लीटर और पानी आ सकता है, ठीक है, दो लीटर पानी और आ सकता है। अब देखो इस बात को यहाँ से स्पष्ट करो, moisture present in the atmosphere as compared its full capacity at the given temperature is known as relative humidity. जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये और मर्ज हो जाएगा, इसमें और पानी आ जाएगा। ये आप समझ गए होंगे। सैचुरेटेड क्या होता है? जब एक हवा में जितना भी टेम्परेचर है, जैसे टेम्परेचर हो 10 डिग्री सेल्सियस, तो 10 डिग्री सेल्सियस में एक लीटर पानी ही आ सकता है, माना हमने, और इस हवा में 10 लीटर पानी ही है, तो ये है सैचुरेटेड एयर। इसके बाद इस एयर से अगर पानी और ऐड हुआ तो यहाँ बूंद बनेगी और बारिश होएगी, ठीक है, सैचुरेटेड पॉइंट ये होता है। और ड्यू पॉइंट तब होता है जब सैचुरेशन पूरी हो जाती है और उसके बाद पानी बूंदों के रूप में बरसना शुरू हो जाता है। आगे देखते हैं, एक आ गया latent heat. The temperature at which the water start evaporate, जिस तापमान पर पानी भाप में बदलना शुरू हो जाता है उसे लेटेंट हीट कहते हैं, वेपोराइजेशन कहते हैं, of vaporisation, latent heat of vaporisation. Latent heat को हिंदी में गुप्त ऊष्मा कहते हैं।
कहीं ना कहीं पानी को हवा में धारण करने के लिए एक ऊष्मा, एक गर्मी की ज़रूरत तो होगी। अच्छा, जब वो पानी की बूंद धरती से गिर जाएगी तो वो बूंद कुछ ना कुछ गर्मी बाहर छोड़ेगी, लेटेंट हीट, ठीक है। इसके बाद एक कॉन्सेप्ट आता है कंडेंसेशन। कंडेंसेशन क्या है? ये इवेपोरेशन एंड कंडेंसेशन पैराग्राफ था। कंडेंसेशन का मतलब है, देखो धरती के ऊपर एटमॉस्फेयर में बहुत सारे डस्ट पार्टिकल होते हैं। डस्ट पार्टिकल जैसे धूल के कण, हवा धूल उड़ा देती है और आसमान में चली जाती है। तो जब वो इवेपोरेशन होता है तो पानी की छोटी-छोटी बूंदें इन डस्ट पार्टिकल के साथ चिपकना शुरू हो जाती हैं। ये न्यूक्लियर का काम करते हैं डस्ट पार्टिकल। ये नमक के कण होंगे समुद्रों के किनारे या ग्राउंड में धूल के कण होंगे तो उसके आसपास, तो ये एक बूंद बना देते हैं। एक तो बात ये हो गई। दूसरा, हवा में पानी है बहुत सारा और ये सैचुरेटेड हो गया है और अब ड्यू पॉइंट तक आ गया है, तब इसकी बूंद बन जाएगी। तो इस बूंद बनने और डस्ट पार्टिकल से बूंद बनने, इन दोनों की प्रक्रिया को कंडेंसेशन कहते हैं। कंडेंसेशन मतलब बारिश शुरू। आपने देखा होगा जब बादल आसमान में होते हैं और ब्लैकिश होते हैं तो वो ऊपर की ओर उठते हैं, ध्यान से देखा होगा आपने। जैसे ऊपर की ओर उठते हैं तो यहाँ से दूर से हमें ऐसे ऐसे ब्लैकिश ब्लैकिश देखते हैं और वो रेन हो जाती है। होता क्या है, हम धरती से ऊपर जाते हैं तो एक किलोमीटर पर 6.5 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कम हो जाता है। तो आ, आ, ये धरती पे माना ये 20 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है और ऊपर जाके एक किलोमीटर पे कम होके ये तेरह पॉइंट फाइव, थर्टीन पॉइंट फाइव रह जाएगा। तो उदाहरण के लिए यहाँ 20 लीटर पानी है इस हवा में इस टेम्परेचर पर, तो एक किलोमीटर की ऊंचाई पर इस टेम्परेचर पर इतना टेम्परेचर तो कम हो गया, तो पानी भी कम होना चाहिए। तो पानी फिर सैचुरेटेड होके बूंदे बन के ड्यू पॉइंट पे आके नीचे धरती पे गिरना शुरू हो जाता है। और कई बार ये पानी की बूंदें एक ऐसी लेयर से गुजरती हैं जहाँ पर माइनस टेम्परेचर होता है, तो ये पानी की बूंदें ठोस हो जाती हैं और ओलावृष्टि भी आपको देखने को मिलती है। तो ये इस पैराग्राफ में दिया गया था, ठीक है। ये है साल्ट फॉर्म में होता है न्यूक्लियाई, ये डस्ट पार्टिकल इसी में है। इस सब्लिमेशन की बात आई। सब्लिमेशन का बात ये कि जब बादल ऊंचा उठता है, भाप सीधे ही बर्फ़ के रूप में बदल जाती है और यहाँ माइनस में टेम्परेचर है तो छोटे-छोटे पार्टिकल बर्फ़ में कन्वर्ट हो जाएंगे और वो गिरेंगे। That is a sublimation, सीधे बर्फ़ के रूप में गुजर जाना, ठीक है। इससे आगे देखेंगे।
आगे देखते हैं बेटा, आगे है सबसे पहले ड्यू। ड्यू आपको पता है ओस की बूंदे, आपने पत्तों पे छोटी छोटी बूंदें देखी होंगी, जैसे एक लीफ है ना, एक लीफ पत्ता, तो उसके ऊपर छोटी छोटी बूंदें सुबह आपको देखने को शुरू होती हैं और मोतियों जैसी चमकती हैं और बहुत अच्छा लगता है। तो ये ड्यू बनती कैसे है? देखो, जैसे आपको पता है कि हवा में पानी होता है, तो रात के समय वो ठंडा हो जाता है सरफेस सारा, और जब ठंडा होता है तो कंडेंसेशन की जो जैसे ये सरफेस है और यहाँ पत्ते हैं बहुत सारे, और हवा में गर्मी है और वातावरण गर्म है तो हवा में पानी है। रात के समय ये ठंडा हो जाएगा और वो पत्तों के ऊपर ये बूंदें जमना शुरू हो जाएँगी और सुबह तक आप देखेंगे कि ये पत्तों पे मोती कहाँ से आए। तो ये मोती हवा में ही थे, रात को ठंड हुई और ये कंडेंसेशन हुआ, कंडेंसेशन ये है और उसके साथ ये पॉइंट बन गया। इससे आगे देखते हैं, स्टोन ग्रास ये इसके ऊपर होते हैं, लीव से ऊपर। अच्छा, ये बनता कैसे है? स्काई क्लियर होना चाहिए। अगर बादल छाए होंगे तो ये एरिया तो गर्म होगा, सरफेस तो गर्म होगा सारा का सारा, तो फिर ये बन नहीं पाएँगे। हवा चल रही होगी तो यहाँ पर बूंद बनने से पहले ही हवा इसको तंग कर देगी, भगा देगी, तो भी नहीं बन पाएँगे। उसके बाद अगर अगर लॉन्ग नाइट हो, ठीक है, तो बन जाएँगे फॉर्मेशन। और थोड़ा फ्रीजिंग पॉइंट पे आना चाहिए हवा को। आगे चलते हैं, फ्रस्ट। आपने देखा होगा सर्दियों में ना वो सफ़ेद सा बर्फ़ छा जाता है, जैसे छोटे-छोटे जो कचरा गिरा होता है सड़कों के किनारे, उसमें ना वो बर्फ़ के पिक्सल जैसे देखने को मिलते हैं, उसको कहते हैं। जब ये ये तब होता है जब रात में कंडेंसेशन जो होती है ना वो माइनस में हो जाता है, तो माइनस में हो जाता है तो ये सारा का सारा फ्रीजिंग पॉइंट में जीरो डिग्री सेल्सियस पे, तो आइस क्रिस्टल जमा हो जाते हैं उस पर, उसको कहते हैं फॉरेस्ट। आगे है फॉग एंड मिस्ट, इन दोनों को ध्यान से हम पढ़ेंगे। बेटा अगली बात हम देखने वाले हैं, ये है फॉग और मिस्ट। ये फॉग कोई परफ्यूम वाला नहीं है, ये कुछ और जैसा है, देखते हैं हम। जब टेम्परेचर कम होता है ना हवा का, तो ग्राउंड के पास में ही कंडेंसेशन शुरू हो जाती है, तो एक बादल सा बन जाता है। अब देखते हैं, the fog is cloud with its base at very near the ground. Ground के बिल्कुल नज़दीक जब बादल जैसा बन जाता है तो उसको फॉग कहते हैं, और इसी को मिस्ट कहते हैं। मिस्ट में होता ऐसा है कि बहुत ज़्यादा वाटर वेपर होते हैं फॉग के कंपैरिजन में। Because of the fog and mist the visibility become poor. आप सर्दियों में देख सकते हैं सड़कों पे चलना मुश्किल हो जाता है, छुट्टियां भी हो जाती हैं इसी फॉग और मिस्ट की वजह से। The urban and industrial centre smog smoke provide smoke plenty of the nuclei which help to formation fog and mist. अब देखो एक नई चीज़, ये ना इंडस्ट्रियल एरिया में छोटे छोटे धूल के कण आसमान में आ जाते हैं और इनके साथ रात को जो है वो बादल जो छोटे छोटे हवा के कण हैं वो चिपक जाते हैं और ना वो धरती पे गिरते हैं ना वो आसमान में जाते हैं, क्योंकि टेम्परेचर थोड़ा बड़ा होता है तो बादल जैसा बन जाता है, उसकी कंडेंसेशन तो होती नहीं है, तो ये बन जाता है, इसको कहते हैं फॉग और मिस्ट। अब इनकी वजह से स्मोग पैदा हो जाता है, जब धुआं ज़्यादा मिल जाता है फॉग और मिक्स जो मिस्ट है उसके साथ, तो इसको स्मोग कहते हैं। स्मोग होता है बहुत ही ख़तरनाक, जिसमें रेस्पिरेटरी सांस से संबंधित दिक्कतें लोगों को आ जाती हैं। ठीक है। Only the difference between mist and fog is that mist contain more moisture than fog. Mist में ज़्यादा मॉइस्चर होता है फॉग के कंपैरिजन में।